एक महिला को जी बलात्कार करके जीवित जला दिया जाता है। कहीं सुनने में नहीं आता कि मानवाधिकारवादी संगठन भी खड़े हों। आतंकवादी किसी को मार देते हैं, सैकड़ों को मार दिया, फिर भी मानवाधिकार मानवाधिकार कार्यकर्ता नहीं आते। लेकिन जब भी किसी अपराधी को दंडित किया जाता है, मृत्युदंड दिया जाता है, फांसी दी जाती है, तो मानवाधिकारवादी तुरंत सक्रिय हो जाते हैं। ऐसा लगता है वो मानवाधिकारवादी नहीं बल्कि दानवाधिकारवादी हैं। आप समाचारों में देखेंगे किसी अपराधी को ले जाया जाता है, उसके मुंह को ढक दिया जाता है। क्यों? क्यों ढका जाता है? कोई उसके चेहरे को पहचान न ले, कोई उसे समाज में नीचा न देखना पड़े। ऐसा क्यों? ऐसे अपराधी को क्यों सम्मान मिलना चाहिए? ऐसे अपराधी की पहचान, उस चेहरे को क्यों छुपाना चाहिए? सांसद जया बच्चन ने कहा कि भीड़ को सौंप दो, यह मांग पूरी तरह उचित है। लेकिन हमारा संविधान, हमारा कानून, हमारा शासन क्या करता है? ऐसे दरिंदों को बचाने के लिए सैकड़ों पुलिसकर्मियों को लगाया जाता है सुरक्षा के लिए। इतनी सुरक्षा उस बेचारी महिला की होती तो उसके साथ ऐसा नहीं होता। जिन्होंने दानवता को भी शर्मसार किया, मानवता को नहीं दानवता को भी जिसने जिन्होंने शर्मसार किया, उनकी सुरक्षा के लिए सैकड़ों जवानों को तैनात किया जाता है। उनका जेल में उनका जेल में आतिथ्य किया जाता है। तो क्या ये घटना रुकेंगी?